आजादी के अमरित महसफ के तहट पुलिस अदिक्षक मोहित हांडा ने भगसिंग चौंग पर बनाए गए ट्रैफिक बूत का उद्खाटन किया पुलिस अदिक्षक ने बताया कि भगसिंग चौंग पर आज पुलिस पोस्ट का उद्खाटन किया जा रहा है ताकि ट्रैफिक संचालक सही तरीके से चलता रहे इसके तहती CSR का सहयोग करते हुए ये ट्रैफिक कोस्ट बनाय गया है इसमें मुलाजिम के लिए कहीं प्रकार की सुविदा दी गई है क्योंकि जो पुलिस कर्मी दिन में रात में यहां पर ड्यूटी दे रहे हैं उनके रेश के लिए भी इसमें व्यवस्ता की गई है ये सारे संस्थान इस पुलिस पोस्ट में लगाए गई है वहीं उनने कहा कि इसके लावा भी अन्यकों प्रोजेक्ट हैं जो इस पोस्ट पर लगाए जाएंगे उन्होंने कहा कि पुलिस को कारगार बनाने के लिए इस पोस्ट की शुरुवात की गई है स्पी मोहित हांटा ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि लोगों को भी इसमें बढ़ चड़कर अपना सयोग करना चाहिए ट्रैफिक रूल्स का पालंग करना चाहिए क्या आज क्या पर्पस और क्या फायदा रहना होगा है देखे आज यहां बगत सिंग चौंक पे जो है वो पुलिस मुलाजमों के लिए और ट्रैफिक संचालन को सुचारू रूप से चलाने के लिए एक पुलिस कोस्ट है वो बनाई गई है और साथ ही साथ यह कम्यूनिटी पुलिसिंग का भी एक जो है नायाब उधारन है यहां पे बिल्कुल सी एसर के तहत पुलिस को सहयोग करते हुए यह ट्रैफिक पोस्ट बनाई गई है इसमें मुलाजमों के लिए जो है वो सुविधा रहेगी कि उनको क्योंकि यहां पे देर सवेर और देर रात अपनी ड करने के लिए और साथ ही साथ यहां पे जो एंफोर्समेंट होती है जो चलानिंग की जाती है वो भी ताकि कीप जा सके लोगों के डॉक्यमेंट्स और उनके जो पाकी कागजात है उसको चेक किया जा सके और साथ ही साथ यहां पे यह भी योजना है कि इधर जो कैमरास है व वो भी लगाया जाए ताकि कोई इंपॉर्टेंट अनॉंस्मेंट ट्राफिक रिलेटेड या कोई साइबर क्राइम रिलेटेड वो भी यहां में की जा सके तो इन्हीं उदेशों से और पुलिस को और कारगर बनाने के लिए यह शुरुआत की है हरियाणा की हर अपडेट के लिए बैल अइकन दिभाए और सब्सक्राइब करें सिटला फरयाणा फेस्बूक पर भी हरियाणा की हर अपडेट केले सिटला फरयाणा पेज को लाइक करें